हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आसमा। आप आए हैं मेरे चैनल Aasma Ki Recipe में। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं chicken biryani की रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, आप भी इस मसाला biryani को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अभी ईद आने वाली है, आप ईद पे इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। फ्रेंड्स, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि मेरी बनाई हुई रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए। chicken biryani बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिया है हाफ के जी चिकन। इसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अभी इसे हम मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे चार पांच हरी मिर्चों को मैंने मोटा दरदरा सा कूट लिया है, बिना पानी के मिक्सी में पीस लिया है इसको। साथ में मैंने यहाँ पे ले लिया है ginger garlic paste. तो ये मैं तीन चम्मच भर के डालूंगी क्योंकि biryani में अदरक लहसुन के पेस्ट की बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो यहाँ पे मैं इसको तीन चम्मच भर के डाल दूँगी। अभी इसके साथ में हम यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच भर के सौंफ का पाउडर। तो सौंफ biryani में ज़रूर डाली जाती है, उससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। एक चम्मच लाल मिर्च, इसके साथ में दो चम्मच भर के इसमें मैं डालूंगी धनिया पाउडर। तो दो चम्मच ही इसमें मैं डाल दूंगी यहाँ पे biryani मसाला। तो ये biryani मसाला मैंने घर पे ही बना के तैयार किया है। और साथ में हम डाल देंगे इसमें तीन चम्मच भर के यहाँ पे दही। तो दही एकदम गाढ़ा होना चाहिए। अभी इसके साथ में मैं डाल दूँगी एक चम्मच यहाँ पे नमक और थोड़े से खड़े गरम मसाले भी हम इसमें डालेंगे। तो दो तीन पत्ते मैं इसमें tejpatta डाल दूँगी। साथ में मैंने छोटे छोटे से दो दालचीनी के पीस डाल दिए हैं। अभी चार पांच हरी इलायची, तीन चार लौंग, काली मिर्च और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। तो ये सारी चीज़ें, javitri, तो ये सारे खड़े गरम मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं। और बस अभी ये देखिए, बाद में हमें इन खड़े मसालों को डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बस यहाँ पे सारे हमने इसमें डाल दिए हैं, ये देखिए, और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे एक बार। तो मैं यहाँ पे इसको मिक्स करके पंद्रह बीस मिनट के लिए रख दूंगी क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है। मैं इसको अभी बना के तैयार करूंगी। अगर आपके पास टाइम है तो आप एक घंटे के लिए इसको रख सकते हो। तो जब तक चिकन हमारा मैरिनेट होता है, मैं यहाँ पे चावलों को अच्छे से भिगो देती हूँ। दो कप मैंने चावल ले लिए हैं भर के। तो यहाँ पे ये मैंने biryani Rice ले लिया है, ये स्पेशली biryani के लिए होता है। तो बस इसको चावलों को मैं तीन चार पानी से अच्छे से धो लिया है मैंने और इसमें हम पानी डाल के रख देंगे। तो इसको भी हम यहाँ पे आधे घंटे के लिए मैं चावलों को भिगो दूंगी अच्छे से, तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले भगोने में हम यहाँ पे डाल लेंगे दो चम्मच देसी घी। तो मैं यहाँ पे आधा घी डालूंगी, आधा तेल डालूंगी। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच देसी घी डाल लिया है और आधा यहाँ पे हमने तेल डाल लिया है। आप चाहो तो सारा घी में बना सकते हो या सारा तेल में ही biryani बना सकते हो। तो मैं जब भी बनाती हूँ मैं आधा आधा मिक्स करके बनाती हूँ। बहुत ही टेस्टी biryani बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है, दो प्याज मैंने छोटे छोटे साइज़ के, और इसमें हम बारीक बारीक काट के एकदम प्याज को यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। तो तीन चार मिनट में हमारा प्याज ये देखिए तीन चार मिनट लगते हैं इसको ब्राउन होने में। तो प्याज को मैंने यहाँ पे अच्छे से ब्राउन कर लिया है। अभी मैं इसको निकाल लूँगी, थोड़ा सा प्याज मैं निकाल लूँगी, क्योंकि जब हम बाद में biryani की लेयर लगाएंगे तब उसमें हमें इसको यूज़ करना है और बाकी का प्याज मैं इसी में छोड़ दूँगी। तो अभी जो हमने Chicken Marinate करके रखा हुआ था वो मैं इसमें यहाँ पे डाल दूँगी और इसको अच्छे से भून लेना है हमें अभी चार पाँच मिनट के लिए चिकन को। जब तक चिकन हमारा अच्छे से थोड़ा सा गल जाता है तब तक हमें इसको भूनना है। तो अभी इसमें मैं ये देखिए, इसमें काफ़ी सारा पानी हो जाता है, भूनते भूनते चिकन भी अपना पानी छोड़ देता है, तो इसीलिए इसको चार पाँच मिनट लग जाते हैं भूनने में। तो यहाँ पे तीन चार मैं हरी मिर्च डाल दूँगी ऐसे। ये देखिए हरी मिर्च कई दिन की है, ये कुछ लाल हो चुके हैं, कुछ हरी है, तो ये मैंने इसमें डाल दी है। अभी इसको भून लेंगे हम। तो यहाँ पे ये देखिए पानी एकदम ड्राई होने लगा है। इसको भूनते हुए चार पाँच मिनट मुझे हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से चिकन हमारा यहाँ पे भुन के तैयार है। तो बस अभी हम इसको इतना ही भूनना है हमें और मैं गैस का फ्लेम अभी ऑफ कर दूंगी और इसे हम एक साइड रख देंगे अभी। तब तक हम आगे चावलों की तैयारी करते हैं। तो ये देखिए पानी मैंने इस पर रख दिया है भगोने में गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे हमें पानी को नापना नहीं है क्योंकि पानी हमें इसका बाद में निकालना है। तो यहाँ पे मैं इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, tejpatta, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, हरी इलायची, आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, एक से डेढ़ चम्मच भर के मैं इसमें नमक डाल दूँगी। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। तो पानी मैंने ऐसे ही आधा भगोना रख दिया है, इसको मैंने नापा नहीं है क्योंकि इसका पानी हम बाद में निकाल देंगे। साथ में डाल दिया है मैंने पुदीना, एक नींबू का रस मैं इसमें डाल दूँगी। तो नींबू का रस डालने से चावल बिल्कुल एकदम खिले खिले बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो बस यहाँ पे पानी में एक उबाल आ जाने देते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पानी में भी अच्छा सा एक उबाल आने लगा है। तो अभी हम इसमें यहाँ पे चावल ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स अभी ईद आने वाली है तो आप ईद पे इस रेसिपी को मेरे तरीके से बनाइए। वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। आपकी भी biryani एक बार में ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो बस यहाँ पे देखिए चावल हमने डाल दिए हैं और इसको अच्छे से एक बार पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी इसको ढक देंगे। तो ये देखिए चावलों में अच्छे से उबाल आ रहा है। तो अब इसको हमें चावलों को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है यहाँ पे। तो अभी मैं देख रही हूँ यहाँ पे चावल हमारे गले नहीं गले, तो अभी ये कच्चे हैं। थोड़ा सा और एक मिनट के लिए, ये देखिए मैंने एक मिनट के लिए और पका लिया है चावलों को। तो बिल्कुल एकदम पूरा नहीं गलाना है चावलों को हमें, जब तक थोड़ा सा इसमें दो तीन कनी बची रहनी चाहिए। ये देखिए पूरा अच्छे से नहीं गले हैं चावल अभी। इसका पानी यहाँ पे निकाल दूंगी। तो मैंने सारा पानी निकाल दिया है, चावलों को अच्छे से निचोड़ लिया है। तो ये देखिए अभी अभी चिकन को देख लेते हैं। तो यहाँ पे चिकन हमारा अच्छे से बन के तैयार है। अभी मैं इसमें से पहले आधा चिकन निकाल लूँगी क्योंकि इसकी हमें लेयर बना के तैयार करनी है। तो आधा निकाल लिया है मैंने और आधा इसी में रहने दिया है। तो अभी इसके ऊपर से हम यहाँ पे डालेंगे चावल जो हमने उबाल के रखे हुए हैं।
तो फ्रेंड्स, इसीलिए यहाँ पे हमें 80 परसेंट कुक करने होते हैं चावल, क्योंकि थोड़ा सा हमें यहाँ पे भी चावलों को इसके साथ में भी दम पे रखना होता है पाँच मिनट के लिए। तो जो भी कुछ कमी रह जाती है तो वो इस टाइम पे पूरी हो जाती है। तो ऊपर से मैंने यहाँ पे फ्राई किया हुआ प्याज, थोड़ा सा पुदीना डाल दिया है। अभी ऊपर से जो चिकन हमने निकाल के रखा हुआ था मसाला, वो इसके ऊपर से डाल दिया है। और फिर से मैं इसके ऊपर थोड़े से मैंने टमाटर डाल दिए हैं बीच में, और फिर से मैं इसके ऊपर से चावल डाल दूँगी। तो ये फ्रेंड्स हमें लेयर लगानी होती है, जितनी भी आप लेयर लगाना चाहते हो। अगर आपके पास मसाला ज़्यादा है और ज़्यादा biryani बनाते, बनाना चाहते हो तो बस इसी तरह से हम चावलों की और मसाले की लेयर लगाते रहेंगे। तीन चार आप जितनी भी लेयर लगाना चाहते हो। मैंने ऊपर से टमाटर रख दिए हैं, बिल्कुल एकदम बारीक बारीक काट के। फ्राई किया हुआ प्याज, पुदीना, हरा धनिया, थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर। तो बस ये सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है इसके ऊपर। तो अभी इसको हम लगाएंगे दम। तो ये मैंने फॉइल पेपर ले लिया है और इसके ऊपर से ये देखिए पूरे भगोने के ऊपर कवर कर दिया है अच्छे से। तो फ्रेंड्स, इसको मैं पाँच मिनट मीडियम स्लो करके गैस के ऊपर रख दूंगी। उसके बाद में हमें दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है ढक के, बिल्कुल नहीं खोलना। पंद्रह मिनट के बाद में मैं अभी यहाँ पे चावलों को चेक कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया से यहाँ पे हमारी biryani बनके तैयार है। तो अभी इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, हल्का हल्का सा, ज़्यादा नहीं चलाना है इसे हमें, बस थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा चावलों को ऊपर नीचे कर लेंगे इस तरह से। फ्रेंड्स, मैं अपनी तरफ से पूरी अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ, लेकिन जब आप लोग पूरी वीडियो देख लेते हो और एक भी लाइक नहीं करते हो तो मुझे बहुत दुख होता है। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप वीडियो को देख के एक लाइक ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूं, क्योंकि जब लाइक अच्छे मिलते हैं तो मन करता है वीडियो अच्छी अच्छी बनाने का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे biryani हमारी बन के बिल्कुल तैयार है, आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ एक बार मैं फिर से बोलती हूँ, रेसिपी को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।